चलिए तो अब हम आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आर ग्रुप से परिचित कराते हैं और डिफरेंट डिफरेंट आर ग्रुप होगा तो डिफरेंट डिफरेंट अमीनो एसिड होगा, नाम उसका अलग अलग होगा। तो ये हम यहाँ पे आपके सामने तीन कॉलम पहले से बना लिए, फिर आपके सामने करते हैं, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे कहा ये ये कॉलम है वेरिएबल आर ग्रुप के लिए, वेरिएबल आर ग्रुप, ठीक। तो कौन सा वेरिएबल आर ग्रुप होगा तो अमीनो एसिड कौन सा होगा, तो यहाँ मैं लिखूँगा अमीनो एसिड का नाम, name of amino acid, name of amino acid, और यहाँ पे मैं लिखूँगा structure of amino acid, structure of amino acid. Clear? चलिए अब आपके सामने मैंने कहा कि हम आपको 10 स्ट्रक्चर बताएँगे अमीनो एसिड का, मतलब 10 आर ग्रुप से परिचित कराएँगे आपको। मैंने अभी आपको कहा, देखिए तीन मैंने यहाँ बना रखा है, तीन तीन छह, तीन नौ एक दस, ठीक है। आइए आपके सामने आर ग्रुप हम लाते हैं और आपके सामने अमीनो एसिड का नाम भी बताएँगे और आप ही के सामने स्ट्रक्चर भी फिल करेंगे। क्लियर? मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई भी अमीनो एसिड है, नंबर वन मैं ले रहा हूँ, ठीक है, नंबर वन कोई भी अमीनो एसिड है उसमें तीन पार्ट तो कॉमन होगा यार, वो तीन पार्ट तो होगी होगी, वो तीन पार्ट क्या होगी, एक एच तो होगा ही होगा यार, एक एन एच टू तो होगा ही, एक सी ओ एच तो होगा ही, ये तो कोई काट नहीं सकता, ये तो सारे ही होता है, सारे अमीनो एसिड में होता है। अब मैं कह रहा हूँ कि पहला कोई अमीनो एसिड बताने जा रहा हूँ, इसमें R group, variable R group जो है वो खुद एच ही है, समझ रहे हो, इसमें आर ग्रुप खुद एच ही है, तो उस अल्फा कार्बन के साथ एक और वैलेंसी जो फिल करनी है वो मैं एच से ही फिल कर रहा हूँ। और ऐसे अमीनो एसिड जिसमें आर ग्रुप खुद एच ही हो, हाइड्रोजन एटम ही हो, ऐसे अमीनो एसिड का नाम होता है ग्लाइसिन। ऐसे अमीनो एसिड का नाम होता है ग्लाइसिन। क्या सभी को ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर क्लियर है? एक एक करके हाथ खड़ा करता, खड़ा करते चलिए खटाखट। सिंपल, एच जोड़िए, जहाँ एक वैलेंसी खाली है वहाँ पे एच जोड़िए, पहला अमीनो एसिड आपके सामने तैयार है। चलिए दूसरे की बात करते हैं। अब बताइए अमीनो एसिड है तो भाई सीओ तो होगा ही ना यार, एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल है तो एन एच टू भी होगा और एच तो होगा ही यार, क्योंकि सब्स्टिट्यूटेड मीथेन है, तीन ही हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होता है। यहाँ पर दूसरा अमीनो एसिड मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर वेरिएबल आर ग्रुप कौन है, सी एच थ्री है। कौन है, सी एच थ्री। अगर variable R group C H three है तो वो कहाँ जुड़ेगा, इस वैलेंसी जो कार्बन का चौथा वैलेंसी खाली है वहाँ पे आप जोड़ दीजिए क्या, सी एच थ्री जोड़ दीजिए। और ऐसा अमीनो एसिड जिसमें R group C H three है उसको एलेनिन के नाम से जानते हैं हम लोग। ये सारे अमीनो एसिड के नाम हैं सेकेंड रो में, एलेनिन के नाम से जानते हैं। सभी को एलेनिन का स्ट्रक्चर क्लियर है? चलिए बोलो, एलेनिन।
आर ग्रुप कौन होगा यहाँ पे? सी एच थ्री होगा। अरे बोलो क्लियर है? चलिए, अब हम क्या करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। अब अब अब, अब आपको स्ट्रक्चर और सिंपल वे में हम आपको बताने जा रहे हैं। ये जो H यहाँ पे सी एच थ्री जो, ये जो आर ग्रुप है ना वेरिएबल, इसके एक H को हटाइए और यहाँ पे कुछ जोड़िए। क्या बोला मैंने? इसके H को हटाइए, एक H को हटाइए और यहाँ कुछ जोड़िए। तो चलिए एक H को हटाएँगे तो सी एच टू तो बचेगा ना, और इसके साथ पहले जोड़िए ओ एच। क्या जोड़िएगा? ओ एच। और अगर ओ एच जुड़ गया, चलिए अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर बनाइए तीसरा नंबर। अरे भैया एच तो होगा ही यार, क्योंकि एक एच थोड़ी ना सब्स्टिट्यूट हुआ था, सी ओ एच तो होगा ही और एन एच टू तो होगा ही, क्योंकि amino acid are amphoteric molecule. अब यहाँ पे आप क्या जोड़ दीजिए, सी एच टू ओ एच, इसको बोलते हैं मिथाइल हाइड्रोक्सिल, आप जानते होंगे सी एच टू एच। और ऐसे स्ट्रक्चर, ऐसे अमीनो एसिड जिसमें R group C H two O H है, ऐसे आर ग्रुप को हम लोग बोलते हैं सेरीन। क्या बोलते हैं? मतलब ऐसे पूरे अमीनो एसिड को हम लोग क्या बोलते हैं? Serine, S E R I N E, serine. सभी को सेरीन का स्ट्रक्चर क्लियर है? जल्दी बोलिए, स्क्रीनशॉट जल्दी से स्क्रीनशॉट। चलिए अगला अमीनो एसिड, बस one second, just column draw कर दें आपके सामने हम। चलिए चौथा नंबर लीजिए, चौथा नंबर। चलिए चौथा नंबर अमीनो एसिड। अरे भाई अमीनो एसिड है तो एच तो होगा ना यार, और एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल होता है तो सी एच टू और एन एच टू तो होगा ना यार। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि आर ग्रुप के नाम पे, अच्छा यहाँ पे बताइए, आपने यहाँ पे एच हटा के क्या जोड़ा था? ओ एच। यहाँ पे ओ एच मत जोड़िए, यहाँ पे ये सी एच टू रहेगा, ओ एच मत जोड़िए, यहाँ पे एस एच जोड़िए। बताइए इसमें सल्फर है कि नहीं? सल्फर ग्रुप है कि नहीं? एस है ना, एस एच, इसमें सल्फर एटम है ना, तो एस एच जोड़िए, तो ये पूरा C H two S H, ये पूरा का पूरा आर ग्रुप है, और ये पूरा का पूरा अमीनो एसिड के उस अल्फा कार्बन से जुड़ जाएगा जहाँ वैलेंसी आपको खाली दिख रही है, सी एच टू एस एच। ऐसा अमीनो एसिड जिसमें variable R group C H two S H हो, ऐसे अमीनो एसिड का नाम पड़ता है, किस कलर से लिख रहे थे? ब्लू से ही। ऐसे अमीनो एसिड का नाम पड़ता है cysteine, C Y S T E I N, cysteine. ऐसे अमीनो एसिड का नाम है सिस्टीन, और जिसमें ये हो क्या ओ एच, वो सेरीन, और यहाँ पर सिस्टीन। ध्यान से, यहाँ से सेरीन और यहाँ पे सिस्टीन। अगला, सभी को सिस्टीन का क्लियर स्ट्रक्चर क्लियर है? सिस्टीन अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर सभी को क्लियर है? आर ग्रुप क्या होगा? अच्छा एक बात सुनिए, जब क्वेश्चन में आपको पूछा जाता है ना कि सिस्टीन में आर ग्रुप क्या होगा, और पहला ऑप्शन ये पूरा बना के दे देता है और आप उसको टिक मार के आ जाते हैं, गलत जवाब। आर ग्रुप तो केवल ये होगा। और जब आपसे पूछा जाता है सिस्टीन का स्ट्रक्चर क्या होगा, और आपको पहला ऑप्शन ये दे दिया जाता है और आप इसको टिक मार के आ जाते हैं, जबकि सिस्टीन का स्ट्रक्चर ये होगा पूरा। कितने लोग मेरी बात को समझ पाए जो अभी मैंने बोला?
और ये मिस्टेक आप खूब करोगे एग्ज़ाम में, देख लेना, आप करते हो ऐसा मिस्टेक। पूछ रहा आर ग्रुप, आप बता रहे हो स्ट्रक्चर ओवरऑल, पूछ रहा ओवरऑल स्ट्रक्चर तो आप बता रहे हो वो आर ग्रुप। आपसे पूछेगा सिस्टीन और सेरीन में क्या अंतर है, तो आप पूरा का पूरा स्ट्रक्चर बताओगे, जबकि अंतर केवल OH और SH का है, केवल अंतर इसी बात का है। पूछेंगे कि किस ग्रुप का अंतर है तो आंसर होगा OH और SH का। पूछ देंगे सिस्टीन और सेरीन एमिनो एसिड में किस एटम का अंतर है, तो आंसर केवल ऑक्सीजन एटम और सल्फ़र एटम आंसर होगा। पूछते आपसे कुछ और है, आप बोलते तो कुछ और ही हो एग्ज़ाम में। अब फिर बोलते सर सेलिंग मिस्टेक हो गया। क्या सेलिंग मिस्टेक यार, ये कोई बड़ी बात है क्या? हम आपसे पूछेंगे एटम का अंतर, आप बोलोगे मॉलिक्यूल का अंतर। हम आपसे पूछेंगे आर ग्रुप और बताओ, आप बताओगे ओवरऑल स्ट्रक्चर। ये तो गलत बात है ना यार। तो ध्यान रखिए कि आपसे पूछा क्या गया एग्ज़ाम में, इसलिए हम आपको स्ट्रक्चर आपके सामने बना के दिखा रहे हैं। नेक्स्ट चौथा नंबर हो गया पांचवा, पांचवा नंबर अमीनो एसिड। भाई अमीनो एसिड है तो एच तो होगा ना यार, एक एच थोड़ी ना सब्स्टिट्यूट हुआ है। और अमीनो एसिड एम्फोटेरिक होता है तो सी ओ एच और यहाँ पे एन एच टू तो होना ही है। अब देखिएगा ध्यान से, हमने अभी तक क्या किया था, यहाँ पर से इस, यहाँ से देखिए, अच्छा आप ध्यान से, यहाँ हमने एच था, यहाँ हमने सी एच थ्री लिया, अब यहीं से सारा स्ट्रक्चर आपको याद हो जाएगा। सी एच थ्री में से एच हटा के ओ एच लगाया तो सेरीन बना, एस एच लगा दिया तो सिस्टीन बना। अब ना ही ओ एच लगाना है और ना ही एस एच लगाना है, एच हटा के वहाँ पर पूरा एक फंक्शनल ग्रुप जोड़ देना है जो एसिडिक ग्रुप होगा, और वो क्या होगा तो आपके सामने मैं बना रहा हूँ, वो ये होगा, ध्यान से। सी एच टू, यहाँ पे ना ओ एच लगाना है ना एस एच लगाना है, यहाँ पे ओवरऑल एक सी ओ ओ एच लगाना है, समझ रहे हैं? सी एच टू के साथ, सी एच टू के साथ सी ओ एच जोड़ देना है, तो ऐसे जुड़ेगा सी ओ एच, राइट, ये पूरा सी ओ एच, तो यहाँ पे वो पूरा जोड़िए C H two C double O H. अब आपको स्ट्रक्चर में वो कंफ्यूज क्या करेगा, ये सी एच टू उड़ा देगा और सी एच सी ओ एच को डायरेक्ट जोड़ देगा अल्फा कार्बन से। गलत गलत, स्ट्रक्चर वैलिड ही नहीं होगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के हिसाब से, और अगर वैलिड भी होगा तो अनस्टेबल स्ट्रक्चर होगा। अभी यहाँ पे आप देखिए सी एच टू है, यहाँ पे कुल मिला के जो भी होगा वो ऑर्गेनिक वाले बताएँगे, मेरे हिसाब से वो अमीनो एसिड तो नहीं होगा। अमीनो एसिड तब होगा जब वहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कौन सा हो, C H two C double O H, और वो जुड़ा हो अल्फा कार्बन से। अच्छा बताइए, क्या ये अल्फा कार्बन दो दो एसिडिक ग्रुप रख रहा है? क्या ये अल्फा कार्बन दो दो एसिडिक ग्रुप रख रहा है? यस यस। और अगर आप यहाँ पे कार्बन का नंबरिंग कीजिएगा तो अब आप देखिए ये वाला, ये वाला सीओएच ग्रुप है, उससे जो डायरेक्ट जुड़ा है वो एक क्या हो गया, अल्फा कार्बन, उसके जस्ट वाला बीटा कार्बन, ध्यान रखिएगा।
ये बीटा ये, यहाँ पे नंबरिंग वन, ये नंबर, ये कार्बन नंबर वन, ये कार्बन नंबर टू, ये कार्बन नंबर थ्री, सो आगे जाएगा। तो अल, ये ये जो function, main functional group COH ही है, लेकिन उसके जस्ट बगल वाले को आप अल्फा बोलिएगा। आप बोलेंगे सर इधर से इसको काउंट करें तो इसको अल्फा बोलेंगे तो इसको बीटा बोलेंगे, फिर ये पीछे पड़ेगा, बात वही पड़ेगा। लेकिन अल्फा कार्बन से एक फंक्शनल ग्रुप सीओएच डायरेक्टली अटैच्ड है, मगर एक और एसिडिक ग्रुप उससे अटैच्ड है, लेकिन वो डायरेक्टली अटैच्ड नहीं है, वाया बीटा कार्बन अटैच्ड है। ये बात वही समझ पा रहे होंगे जो ऑर्गेनिक पढ़े होंगे। कितने लोग समझ गए जो मैंने बोला? जो ऑर्गेनिक पढ़े होंगे समझ रहे होंगे। और ये सब क्वेश्चन आपसे अगर बनेगा एग्जामिनेशन हॉल में तो समझिए डीप केमिस्ट्री आपसे पूछा जा रहा है बायोलॉजी के हिसाब से। केमिस्ट्री में तो ये सुपरफिशियल बातें हैं, बायोलॉजी के हिसाब से आपसे डीप केमिस्ट्री पूछ लिया हो। कर कोई बात नहीं, आपको समझ में तो आ रहा होगा कि सीओएच के साथ अगर डायरेक्ट कोई कार्बन जुड़ा है तो अल्फा, इधर से भी काउंटिंग कीजिएगा तो बात वही पड़ेगा, बात वही पड़ेगा, आप काउंटिंग कर लीजिएगा, आप सीख चुके हैं आईपीएससी, ठीक है। तो कुल मिला के बातें ये है कि ग्रुप अगर C H two C O H हुआ तो वो अमीनो एसिड का नाम, उसमें दो दो एसिडिक ग्रुप आ रहा है, तो उसका नाम कुछ ऐसा दीजिए कि उसके नाम से ही पता चले कि इसमें एसिडिक ग्रुप है, इसलिए इसका नाम पड़ा एस्पार्टिक एसिड। क्या नाम पड़ा? एस्पार्टिक एसिड। नाम से पता चला है कि एसिड है। सभी को एस्पार्टिक एसिड का स्ट्रक्चर क्लियर है? स्ट्रक्चर क्लियर है? जिनका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अच्छा होगा तो वो लॉजिकली समझ रहे होंगे, और जिनका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री अच्छा नहीं होगा तो वो रटेंगे इसको बैठ के। चलिए सिक्स नंबर। अब भाई अमीनो एसिड है तो यार एच तो होगा ना यार, सी ओ एच तो होगा ना यार, एन एच टू तो होगा ना अमीनो एसिड है तो। अब बात बची कि चौथा वैलेंसी कार्बन का कैसे फुलफिल करें, फुलफिल करें। तो चौथा, चौथा वैलेंसी आर ग्रुप से फुलफिल होगा। अब देखिए यहाँ पे आपने क्या किया था, सी एच टू के साथ सी ओ ओ एच जोड़ा था। तो बताइए अगर सी ओ एच में ये सी ओ यहाँ पे ओ एच है तो ओवरऑल ये एसिड है, सभी को पता है बात। अगर कार्बन के साथ एक डबल बॉन्ड ओ और एक ओ एच जोड़ दें तो वो ओवरऑल एसिड है। लेकिन अगर हम इस कार्बन के साथ यहाँ डबल बॉन्ड ओ रहने दें और यहाँ पे ओ एच ना जोड़ें तो क्या वो एसिड होगा? नहीं होगा। और अगर हम यहाँ एन एच टू जोड़ दें, ध्यान से, अगर हम यहाँ एन एच टू जोड़ दें तो ऐसा कार्बन जिससे ओ एटम भी जुड़ा हो, एमीन ग्रुप भी जुड़ा हो, क्या ऐसा ओवरऑल मॉलिक्यूल एमाइड कहलाता है ऑर्गेनिक में? अरे बोलो, क्या इसको आप ऑर्गेनिक में एमाइड कहते हो? क्या एमाइड सिंथेसिस का रिएक्शन पढ़ते हो ऑर्गेनिक में? यूरिया बनाना सीखते हो वहां पे? यूरिया डेरिवेटिव बनाना सीखते हो कि नहीं सीखते हो? तो क्या ये अमाइड है? यस। तो क्या ये एसिड है? नहीं है, ये अमाइड है और इसका नाम एस्पार्जीन है, इसका नाम एस्पार्जीन है। और ये एस्पार्जीन एक प्रकार का क्या है? अमाइड है, ये अमाइड है। तो आप क्या करोगे, आर ग्रुप के नाम पर इस पूरी स्ट्रक्चर को यहां जोड़ देना, C H two C O N H two.
ये जोड़ एस्पार्जिन हो गया। अरे बोलो क्लियर है? एस्पार्जिन का स्ट्रक्चर सभी को क्लियर है? चलिए स्क्रीनशॉट जल्दी से, स्क्रीनशॉट जल्दी से। अब देखो देखो अगर आप आप गौर से देखो, अगर आपको पहला नंबर क्लियर है ग्लाइसिन तो आपको एलेनिन भी आ जाएगा। और अगर आपको एलेनिन आ रहा है तो बताइए, एलेनिन में थोड़ा थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके आप एस्पार्जिन तक पहुँच जाओगे कि नहीं पहुँच जाओगे? बोलो, गलत बोल रहे हैं क्या? बस आप एलेनिन में एक एच हटा के ओ एच जोड़ोगे तो सेरीन बन जाएगा, ओ एच हटा के एस एच जोड़ दोगे तो सिस्टीन बन जाएगा, एस एच हटा के सी ओ एच जोड़ दोगे तो एस्पार्टिक एसिड बन जाएगा, सी ओ एच में से ओ एच हटा के एन एच टू जोड़ दोगे तो एक अमाइड बन जाएगा जिसका नाम एस्पार्जिन है। अगर आपको एस्पार्टिक एसिड और एस्पार्जिन आता है तो फर्दर आपको सातवां और आठवां नंबर भी आ जाएगा। ले ले, चला जाओ जल्दी से। चलिए कितना नंबर है? सातवां नंबर है ना, सातवां नंबर आठवां नंबर, इजी है। अरे भैया अमीनो एसिड है तो एच तो होगा ना यार, सी ओ एच तो होगा ना यार, अगर अमीनो एसिड है एन एच टू तो होगा ना, एम्फोटेरिक है तो। रही बात वेरिएबल आर ग्रुप की, तो मैंने क्या कहा, अब सुनना ध्यान से, अगर आपको पांचवा और छठा आता है तो आपको सातवां और आठवां आता है। पांचवा वाले में देखो एस्पार्टिक एसिड एसिड है, लेकिन यहाँ पे सी एच टू के साथ सी ओ एच डायरेक्टली अटैच्ड है। अगर सी एच टू के बाद एक सी एच टू और लगाए तब जाके सी ओ एच लगाए तो एक कार्बन की संख्या बढ़ जाएगी। मतलब ऐसा, मतलब ऐसा, ध्यान से, क्या ये भी एसिड है? अरे बोलो, क्या ये भी एसिड है? तो फिर इस यही पूरा स्ट्रक्चर यहाँ जुड़ेगा, जोड़ लो, यही पूरा स्ट्रक्चर यहाँ जोड़ो जल्दी से, जोड़ लो। क्या ये अमीनो एसिड है? क्या एसिडिक नेचर इसमें ज्यादा है? यस यस, क्योंकि यहाँ पे भी दो एसिडिक ग्रुप है। अब यहाँ पे नंबरिंग बदलेगा, अब यहाँ पे जिधर से पास में काउंटिंग होगा वो ज्यादा वैलिड स्ट्रक्चर होगा। अब अब यहाँ पे काउंटिंग करोगे one two three four five, अब अब ये काउंटिंग नहीं करोगे, ये गलत हो जाएगा। वन टू ऐसा करोगे तो गलत हो जाएगा। यहाँ पे से, क्योंकि यहाँ से देखो ना नजदीक पड़ रहा है ना, इससे जस्ट रिलेट, ये सी से जस्ट अटैच्ड है कार्बन और फिर आगे इधर, ठीक है। तो आप ये ये काउंटिंग करोगे क्योंकि यहाँ पे पास में एक और फंक्शनल ग्रुप है ना, आप वो ऑर्गेनिक में जानते हो, वो आप सीख चुके हो आईपीएससी, मैंने जो बताया वो नेमिंग वैलिड है। नेमिंग आपसे यहाँ कोई नहीं पूछने वाला है, वो तो मैं आपको बस रिकॉल करा रहा हूँ। नेमिंग नेमिंग आपसे कोई नहीं पूछने वाला, पूछने वाला ये है कि अभी भी यही अल्फा कार्बन, ठीक है। रही बात, यहाँ पे भी अल्फा कार्बन से दो एसिडिक ग्रुप अटैच्ड है, लेकिन एक डायरेक्टली अटैच्ड है और एक इनडायरेक्टली अटैच्ड है वाया कार्बन चेन।
और यहाँ पे कार्बन चेन थोड़ा लंबा है, लेकिन ये भी एसिड है। अच्छा इस वाले में एक कार्बन चेन का बीच में डिफरेंस था, अल्फा कार्बन और एसिडिक ग्रुप के बीच में एक कार्बन एसिड, एक कार्बन एटम आया था बीच, और यहाँ दो कार्बन एटम आया, तो इसका भी नाम एसिड ही होगा क्योंकि ये भी एसिडिक ग्रुप ज्यादा रख लेकिन इसका नाम ग्लूटामिक एसिड होगा। क्या नाम होगा? G L U T M I C, glutamic acid होगा। क्या सभी को ग्लूटामिक स्ट्रक्चर एसिड का स्ट्रक्चर बनाना आ गया? हाथ खड़ा कीजिए। सभी को ग्लूटामिक एसिड का स्ट्रक्चर बनाना आ गया? इजी है, अगर आपको एक याद है तो सब याद है। चलिए अच्छा एक बार बताइए, मैंने क्या बोला आपको कि अगर आपको पांच नंबर छह नंबर आता है तो आपको सात नंबर आठ नंबर भी आता है। तो पांच नंबर आया तो सात नंबर आ गया, छह नंबर में क्या है? यहाँ पे एन एस टू है ना, अरे बस सेम काम करना है यार, बस एक बीच में सी एच टू घुसेड़ देना है, घुसेड़ दो लो, अरे यार घुसेड़ दो ना, इसी में बीच में मॉडिफिकेशन कर दो, C H two, C H two, C double O, यहाँ पे ओ एच का बदले एन एच टू लगा दो, खेला खत्म है, फिर से अमाइड बन गया। तो यहाँ पे जो एस्पार्टिक एसिड से अमाइड बना था उसका नाम ने आपने क्या दिया था? एस्पार्जीन। और यहाँ पे जो ना ग्लूटामिक एसिड से बनेगा उसका नाम आप क्या दोगे? ग्लूटामीन। क्या नाम दोगे? ग्लूटामीन। क्या ये भी अमाइड है? यस। तो यही आपसे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, कौन दे दो ऐसे अमीनो एसिड हैं जो अमाइड हैं? तो वो दो कौन है? एक ग्लूटामीन और एक एस्पार्जीन। दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर एक कार्बन एटम का है, बस एक कार्बन एटम ज्यादा है ग्लूटामीन में और एक कार्बन एटम कम है एस्पार्जीन में। स्ट्रक्चर बना लो इस ग्लूटामिक एसिड ग्लूटामीन का, एच तो होगा ही होगा, सी ओ ओ एच तो होगा ही होगा, एन एच टू तो होगा ही होगा, बाकी यहाँ पे जोड़ दो पूरा फंक्शनल ग्रुप, जोड़ दो आर ग्रुप वेरिएबल लो। क्या सभी को ग्लूटामिन का स्ट्रक्चर बनाना आ गया? हाथ खड़ा कीजिए। ग्लूटामिन का स्ट्रक्चर बनाना आ गया। चलिए अगला नौवा नंबर और दसवां नंबर मिलता जुलता है, नौवा नंबर और दसवां नंबर मिलता जुलता है और आसान भी है। क्या भाई? अरे भाई अमीनो एसिड है तो एच तो होगा यार, सी ओ एच तो होगा यार, एन एच टू तो होगा ही है, इसमें तो कोई बात ही नहीं है। अब यहाँ देखिए, मैंने कहा ना ये सी एच टू को लेते चलिए अंत तक। अब अभी तक आप क्या कर रहे थे? कभी ओ एच लगा रहे थे, कभी एच एच लगा रहे थे, कभी सी ओ एच लगा रहे थे, तो कभी सी ओ एच में से सी ओ एन एच टू लगा रहे थे, कभी C H two C H two C O H लगा रहे थे, कभी C H two C H two C O N H two लगा रहे थे। अब यहाँ में, यहाँ पर इन समय से कुछ मत लगाइए, एक सिंपल, एक सिंपल छह कार्बन का एक रिंग लगा दीजिए, छह कार्बन का एक रिंग लगा दीजिए, और छह कार्बन का रिंग आप कुछ ऐसा बनाते होंगे। क्या मैं बस सही कह रहा हूं? छह कार्बन का रिंग आप कुछ ऐसा बनाते हैं, डबल बॉन्ड नहीं देना है, बस सिंपली एक रिंग लगा दीजिए और यही फंक्शनल ग्रुप को यहाँ पे आप अटैच कर दीजिए।
और इसका नाम पड़ जाएगा फिनाइल एलेनिन। इस अमीनो एसिड का नाम है P H P H E N Y L, phenyl alanine alanine. क्या फिनाइल एलेनिन का स्ट्रक्चर सभी को क्लियर है? अरे बोलो, सभी को क्लियर है फिनाइल फिनाइल एलेनिन का स्ट्रक्चर? चलिए अब बस दसवां नंबर में कुछ नहीं करना है। फिनाइल एलेनिन का आर ग्रुप सभी को पता है? हाँ पता होगा। चलिए ये देखिए, यह है फिनाइल एलेनिन का आर ग्रुप। उसके आ, आर ग्रुप में जो ये सी एच टू के जस्ट सामने वाला कार्बन है, यहाँ पे ये वाला रिंग में, उसमें बस एक ओ एच जोड़ दीजिए, बस खेला खत्म है। और वो जोड़ने के बाद ये पूरा ग्रुप यहाँ पे जोड़िए, सी एच टू ओ एच। अब भाई अमीनो एसिड है तो एच तो होगा ना यार, सी ओ एच तो होगा ना, एन एच टू तो होगा ना, और इस अमीनो एसिड का नाम पड़ेगा tyrosine, T Y arrow, tyrosine. क्या दसों अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर लिखना आसान है? क्या दसों के दसों अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर लिखना आसान है? सिंपल है। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट इसका भी लीजिए जल्दी से, one two three click, one two three click, इसका ले लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए इसका लीजिए, one two three click, one two three click. अरे कुछ नहीं है स्ट्रक्चर, ये दसों रखना आसान है, याद रखना। अरे कुछ नहीं, बस इसको बदलते जाओ ना यार, बस उसी को बदलते जाओ, खेला खत्म है। अगर मान लो जो मैंने यहाँ एच लगा दिया ग्लाइसिन बनेगा, अगर मान लो मैंने यहाँ पे सी एच थ्री लगा दिया, देख रहे हो यहाँ पे एच लगाया तो ग्लाइसिन बना, सी एच थ्री लगा दिया एलेनिन बना, सी एच टू एच लगा दिया सेरीन बना, या मैंने C H two S H लगा दिया सिस्टीन बना। अगर मैंने यहाँ पे C H two C O H लगा दिया aspartic acid, C H two C O N S two लगा दिया एस्पार्जिन जो एक माइड है, एमाइड है। अगर मैंने यहाँ पे C H two C H two C O H लगा दिया glutamic acid, C H two C H two C O N S two लगा दिया ग्लूटामिन एमाइड है। अगर मैंने यहाँ पे सी एच टू एक छह कार्बन का रिंग लगा दिया सिंपल रिंग तो फिनाइल एलेनिन, और अगर मैंने उस रिंग के साथ एक OH जोड़ दिया तो टायरोसिन, सिंपल। तो अगर कल आपसे कोई टायरोसिन का स्ट्रक्चर पूछ ले तो आप आसानी से लिख लोगे कि नहीं। एमिनो एसिड का बेसिक फार्मूला तो सभी को पता है, बस आर ग्रुप तो दस को याद रखना है, खेला खत्म है, समाप्त खेला। चलिए अगर इन सारे स्ट्रक्चर में अभी भी किसी को कंफ्यूजन हो तो पूछ सकते हैं, मैं एक मिनट का समय दे रहा हूँ, जल्दी से मैं एक मिनट का समय दे रहा हूँ।
चलिए, कौन बच्चे इन तीनों टर्मिनोलॉजी का जवाब देना चाहेंगे? हाथ खड़ा कीजिए। अब जो आगे हम पढ़ने जा रहे हैं, इन तीनों टर्म को पहले क्लियर कर लें, तब आगे समझ में आएगा कुछ भी। कौन इन तीनों टर्मिनोलॉजी का जवाब देना चाहते हैं? आइसोमर क्या होता है? स्टीरियो आइसोमर क्या होता है? और इनएंसियोमर क्या होता है? ये तीनों टर्म क्लियर होगा तभी आप आगे समझ पाइएगा खेल को। बस एक बच्चा, बाकी कोई ऑर्गेनिक पढ़ा ही नहीं है। हद है, हद है, खास करके टारगेट वाले। अगर आप इन तीनों वर्ड का मतलब नहीं पता है आपको तो आप ऑर्गेनिक क्यों पढ़ रहे हो यार? चलो बताओ क्या पता है आइसोमर के बारे में।
सेम
सेम, अच्छा, सेम यूनिट प्रेजेंट हो, कोई यूनिट क्या, कौन सा यूनिट, किसके बारे में बात कर रहा है?
यूनिट कोई भी मतलब
छोड़ो, स्टीरियोमर क्या होता है?
में क्रॉस
अच्छा, और
पायरो
इनएंसियोमर क्या होता है? इसका मिरर इमेज बने। अब आप सोचिए कि आप टारगेट में आ गए हो और अगर आपको ये तीनों टर्म नहीं पता है तो शर्म की बात है, डूब मरो। चलिए, आइसोमर ऐसे दो केमिकल स्ट्रक्चर, ध्यान से सुनिएगा, ऐसे दो केमिकल कंपाउंड, ऐसे दो केमिकल कंपाउंड जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, ध्यान से, जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो मगर स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम और स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो, उसको आइसोमर कहते हैं। इन बातों से कितने लोग सहमत हैं? हाथ खड़ा करिए जल्दी से। सिंपल डेफिनेशन, यही आइसोमर होता है, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो। स्ट्रक्चर फार्मूला का मतलब क्या? स्ट्रक्चर ऑफ मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, दो अलग-अलग मॉलिक्यूल की कंपैरिजन चल रही है, तो वो दोनों मॉलिक्यूल आपस में आइसोमर कहलाएँगे। अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला भी सेम, स्ट्रक्चर फार्मूला भी सेम, तो वो आपस में आइसोमर है ही नहीं। क्लियर है? चलिए अगला हम बात कर रहे हैं स्टीरियो आइसोमर। आइसोमर बोला है तो ये तो पक्का हो गया ना, आइसोमर बोला है तो मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम हो गया, तो पक्का हो गया ना, मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम ही होगा तभी आइसोमर होगा। और स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट है ये भी पक्का है, स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट है ये भी पता है। लेकिन अब सुनेगा ध्यान से, यहाँ पर जो स्ट्रक्चर, ये स्टीरियो आइसोमर के हम बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पर जो स्टीरियो आइसोमर होने का कंडीशन है कि स्टीरियो आइसोमर आप कब, कब कहोगे, तो उस कंपाउंड में स्टीरियो सेंटर प्रेजेंट हो। क्या प्रेजेंट हो? स्टीरियो सेंटर प्रेजेंट हो। What is stereo centre? This is chiral centre, this is chiral centre. What is chiral centre? Chiral carbon. What is chiral carbon? अब हम आपको बता रहे हैं पहली बात कि कायरल सेंटर क्या होता है। ऐसा सेंटर जो अनसिमेट्रिकल हो, अनसिमेट्रिकल सेंटर हो। मैं बात करता हूं, अगर मान लो मैं एक, एक सेंटर हूं, मैं, मैं एक जगह हूं और मेरे चारों ओर एटलीस्ट दो ओर सेम चीजें हो, तो दो ओर तो सिमेट्री मिल रही है ना। मान लो कि मैं ऐसे हूं और मेरे आगे पीछे लड़की हो और मेरे दोनों बगल एक, एक तरफ गाय हो एक तरफ कुत्ता हो, तो मेरे एक किसी प्लेन में तो सिमेट्री मिल गया ना, एक किसी, क्योंकि मेरे आगे पीछे लड़की है ना, दोनों लड़की है इंसान है। अगर मैं, मैं खड़ा हूं, मेरे इधर कुत्ता इधर बिल्ली, आगे लड़की पीछे लड़का, तो सिमेट्री नहीं है, ध्यान रखना। अभी हमारे बोलना सर आप और लड़का मिलके, नहीं ना, मैं सेंटर हूं, मैं और लड़का मिलकर बात ही मत करो ना, मेरे चारों ओर की बातें करो अरेंजमेंट में। तो मेरे आगे लड़की पीछे लड़का, बगल में कुत्ता, इस बगल में गाय, तो सिमेट्री तो है ही नहीं, बिल्कुल अनसिमेट्रिकल। और ऐसे सेंटर को कहते हैं कायरल सेंटर। कायरल सेंटर का मतलब ही होता है अनसिमेट्रिकल सेंटर। और ऐसा कार्बन, कार्बन की वैलेंसी आप जानते हैं चार होती है, टेट्रा वैलेंसी होता है उसका, टेट्रावेलेंट होता है कार्बन। तो अगर कायरल कार्बन, कायरल कार्बन किसको कहते हैं? जिसके कार्बन के चारों ओर डिफरेंट एटम हो, having four different, four different unit, चाहे वो एटम हो चाहे वो मॉलिक्यूल, डिफरेंट हो, चारों के चारों डिफरेंट हो। अगर दो भी सेम हो गए तो वो सिमेट्री आ जाएगी वहाँ, और सिमेट्री आ जाएगी तो फिर वो स्टीरियो सेंटर वहाँ पे नहीं होगा, और स्टीरियो सेंटर नहीं होगा तो आप उसको स्टीरियो आइसोमर नहीं कह सकते, स्टीरियो आइसोमर नहीं कह सकते। तो रही बात कि सर स्टीरियो आइसोमर किसको बोलेंगे, तो आप स्टीरियो आइसोमर उसको बोलेंगे दो ऐसे मॉलिक्यूल जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो, स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट हो। इसका आप घने सारे एग्जांपल पढ़ते हो कहाँ, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक ऐसा स्ट्रक्चर बताऊंगा, सिंपल एक ऐसा स्ट्रक्चर बताऊंगा जहां पर आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि स्टीरियो सेंटर नहीं है, और वो अमीनो एसिड है जिसका मैं आप, आपके सामने जिक्र कर रहा हूं, वो अमीनो एसिड है ग्लाइसिन। अभी मैंने आपके सामने ग्लाइसिन लाया था, ग्लाइसिन ये था, ध्यान दीजिए इधर एच, इधर क्या था सी ओ एच, इधर क्या है एन एच टू, और इधर क्या था, इधर भी एच ही था। Glycine very first amino acid ये रहा। अरे यहाँ ओ एच गलती से लिखा गया यार, बाद में जो लिखा था मैंने, ठीक है, वो मैंने चेंज करके नहीं लिख रहे थे इसलिए, तो ये एच है। तो यही स्ट्रक्चर मैंने यहाँ बनाया है, देखो ध्यान से, ध्यान से। तो अब बताओ क्या ये कार्बन, ये जो कार्बन है अल्फा कार्बन, क्या ये अल्फा कार्बन कायरल कार्बन है? नहीं है, क्योंकि इसके अगल बगल तो गाय और कुत्ता है, लेकिन इसके आगे पीछे या तो दोनों लड़की है या तो दोनों लड़का है। तो मतलब यहाँ सिमेट्री पाई जा रही है एक प्लेन में, और वो प्लेन ये है, समझ रहे हो, वो प्लेन ये सिमेट्री पाई जा रही है ना, सिमेट्री पाई जा रही है ना, मतलब कि कुल आप प्लेन विलेन तो वहां से डिसाइड करना ऑर्गेनिक में। मेरा कहने का मतलब ये है कि क्या ये कार्बन सिमेट्रिकल है, सॉरी क्या ये कार्बन अनसिमेट्रिकल है, कंप्लीटली अनसिमेट्रिकल है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इससे चारों अटैच्ड ग्रुप या एटम या मॉलिक्यूल डिफरेंट नहीं है, दो यहां सेम हो गए एच एच, इसीलिए आप इस कार्बन को अनसिमेट्रिकल कार्बन नहीं बोलेंगे, not unsymmetrical carbon. So this molecule, this amino acid have no chiral center, no chiral center. और अगर कायरल सेंटर नहीं है तो, तो no stereo, S T R E O, no stereo centre. और अगर स्टीरियो सेंटर नहीं है तो क्या इस अमीनो एसिड का कोई भी स्टीरियो आइसोमर बनने वाला है? अरे जब इसके पास स्टीरियो सेंटर है ही नहीं तो स्टीरियो सेंटर तो स्टीरियो आइसोमर तो वो होता है ना जिसके पास ऐसा हो कि उसके पास स्टीरियो सेंटर हो, तो इसके पास तो नहीं है ना। ये ग्लाइसिन है, ये मैंने ग्लाइसिन का स्ट्रक्चर बनाया है, G L Y C I N E. इसका मतलब इसके पास स्टीरियो सेंटर नहीं है, मतलब ये have no any एक भी प्रकार का नो एनी स्टीरियो आइसोमर। इसका मतलब ये मैंने वो स्ट्रक्चर बताया जिसके पास किसी भी प्रकार का स्टीरियो आइसोमर नहीं है। किसके पास है वो तो अभी मैं आपको समझाऊँगा, लेकिन पहले मैं ये समझा रहा हूँ कि कौन स्टीरियो आइसोमर, अरे स्टीरियो आइसोमर होने के लिए क्या चाहिए? स्टीरियो सेंटर। अब दो ऐसे मॉलिक्यूल जो दोनों के पास स्टीरियो सेंटर हो, दोनों के पास कायरल कार्बन हो, लेकिन उसका स्ट्रक्चर अरेंजमेंट अलग-अलग हो, वो अभी मैं आपको एग्जांपल से समझाऊँगा ऐसा स्ट्रक्चर कौन है। लेकिन इसके पास तो जब कायरल सेंटर ही नहीं है तो स्ट्रक्चर अरेंजमेंट की बात तो दूसरे तरीके से होगी ना। इसके पास तो स्टीरियो सेंटर ही नहीं है, स्टीरियो सेंटर ही नहीं है, इसका आइसोमर है कि नहीं है वो बात की बात है, वो ऑर्गेनिक वाले आपको बताते हैं। हम तो ये बता रहे हैं कि इसका स्टीरियो आइसोमर नहीं है, ये तो पक्का है। ये बात कितनों को समझ में आ गया कि ग्लाइसिन का कोई स्टीरियो आइसोमर नहीं है? हाथ खड़ा करो, कितनों को समझ में आ गया कि ग्लाइसिन का कोई स्टीरियो आइसोमर नहीं है? चलिए अब आपके सामने एक स्ट्रक्चर ले रहे हैं, ग्लाइसिन को छोड़ के कोई भी एक स्ट्रक्चर ले लो। चलो आ, कौन बताएगा? ज्योति बताओ कौन सा स्ट्रक्चर ले लें, कोई भी एक स्ट्रक्चर का नाम बोलो तुम अमीनो एसिड में, नौ और बताएँ आपको, कोई भी एक अमीनो एसिड का नाम बोलो, कोई भी जो तुमको पसंद हो।
Sir sir aspartic acid.
चलो एस्पार्टिक एसिड, चलो एस्पार्टिक एसिड का बनाते हैं स्ट्रक्चर, ये तो जोड़ो पहले COH, चलो NH2 जोड़ दें। चलो अब एस्पार्टिक एसिड अगर तुम बोले हो ज्योति तो तुम्ही को बताना पड़ेगा इसका आर ग्रुप, जल्दी बोलो जल्दी, are group, हाँ
C H two
एक सौ साठ रुपया होता हुआ।
सी डबल ओ एच,
C और फिर O H yes sir, C double O H.
ठीक है, चलो बंद रखो। अब बताओ क्या ये कार्बन अल्फा कार्बन है? यस। क्या ये कार्बन कायरल कार्बन है? Yes. A B C and D, these A B C D are different units attached with alpha carbon and here this carbon is chiral carbon. और कायरल कार्बन को हम लोग स्टार से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कायरल कार्बन है क्योंकि इससे जुड़े चारों यूनिट्स डिफरेंट है। इसका मतलब ये कार्बन यदि कायरल कार्बन है, कायरल कार्बन है, इसका मतलब ये अनसिमेट्रिकल कार्बन है, मतलब इसमें ऐसी कोई भी प्लेन नहीं होगी जो सिमेट्री रखती होगी अपने अलोंग, ऐसी कोई प्लेन नहीं होगी जो अपने अलोंग सिमेट्री रखती होगी। इसका मतलब यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री एब्सेंट है। अरे बोलो, बा-, बात मानते हो? यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री था, यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट था, क्योंकि यहाँ पे एक कार्बन के अलोंग यदि दो ग्रुप भी सेम हो गए तो प्लेन ऑफ सिमेट्री है किसी एक प्लेन के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है क्योंकि चारों के चारों एटम अलग हैं, ग्रुप अलग है।
यूनिट्स अलग हैं, तो प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं है, कायरल कार्बन है, तो इसका मतलब यहाँ stereo centre S C stereo centre है। और अगर स्टीरियो सेंटर है तो बताओ क्या इस पूरे मॉलिक्यूल का, जिसका नाम क्या है एस्पार्टिक एसिड, क्या इस पूरे मॉलिक्यूल का कोई ना कोई दूसरा स्टीरियो आइसोमर होगा या नहीं होगा? जल्दी बोलो। इसका स्टीरियो आइसोमर भी होगा। सभी को समझ में आया स्टीरियो आइसोमर क्या होता है? जल्दी हाथ खड़ा करो। सभी को समझ में आया स्टीरियो आइसोमर क्या होता है? जल्दी, ये टर्मिनोलॉजी क्लियर होगा तभी समझ में आएगा। आइए अब बात, तीन मिनट का समय है, एनएंशियोमर के बारे में बात कर लेते हैं। आइसोमर है ना यार, इनएंशियोमर से पता चला हुआ आइसोमर है। ऐसा मैं क्या बोल रहा हूँ, enantiomer is a type of stereo isomer, S T E R E O, यहाँ पे स्पेलिंग छूट गया, स्टीरियो, स्टीरियो आइसोमर, देख लेना स्पेलिंग में क्या रखा है, ठीक है। स्टीरियो आइसोमर, ऐसा स्टीरियो आइसोमर जिसका मिर, अरे स्टीरियो आइसोमर बोल दिया मतलब दो स्ट्रक्चर होंगे। ऐसा स्टीरियो आइसोमर जिसका मिरर इमेज सुपर इम्पोजिबल नहीं हो, क्या बोला? Stereo isomer having non superimposable, superimposable, superimposable mirror image, mirror image. अब क्या होता है सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेज, इस दो मिनट में समझाना मुश्किल है, इसलिए नई मीटिंग में बात करते हैं। बस इतना समझिए। एक बात बताइए, क्या सभी एनएंशियोमर स्टीरियोआइसोमर है? ऐसा नो? यस वाले हाथ खड़ा कीजिए। क्या सभी एनएंशियोमर स्टीरियोआइसोमर है? हाथ खड़ा कीजिए। अरे यस, इनएंशियोमर वैसे स्टीरियोआइसोमर जिसका मिरर इमेज नॉन सुपर इम्पोजिबल है, तो स्टीरियो आइसोमर होगा तभी वो एनएंशियोमर होगा, लेकिन सभी स्टीरियो आइसोमर इनएंशियोमर नहीं होगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टीरियो आइसोमर हैं जिसका मिरर इमेज सुपर इम्पॉसिबल होगा, और जिसका मिरर इमेज सुपर इम्पॉसिबल होगा तो वो स्टीरियो आइसोमर हो सकता है। ऐसा आप ऑर्गेनिक में खूब एग्जांपल देखोगे, लेकिन वो इनएंशियोमर नहीं हो सकता है। तो क्या ये तीनों टर्मिनोलॉजी सभी को क्लियर हो गया? आइसोमर क्या होता है, स्टीरियो आइसोमर क्या होता है, और इन एनेंशियोमर क्या होता है? हाथ खड़ा कीजिए सभी लोग अगर समझ में आ गया तो। स्क्रीनशॉट जल्दी से। मिलते हैं नए मीटिंग में और फिर हम एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस करते हैं इसकी और बातें।